नमस्कार दोस्तों, हर्षित द्विवेदी एजुकेशन द्वारा बनाया Mock Questions for Prelims में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। 19 जून 2021 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चेक करते हैं। आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के through. Question number 1, consider the following statements about genetically modified seeds which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। I hope आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option C, 1 and 3 only, statement 2 गलत है। देखिए, जेनेटिकली मॉडिफाइड सीड्स के बारे में तो आपने बहुत बार सुना होगा। ये होता क्या है, बेसिकली सीड के अंदर कुछ जेनेटिक मॉडिफिकेशन करते हैं ताकि वो कुछ वर्म से या पेस्ट से प्रोटेक्ट हो सके। ठीक है, it aims to transcend the genus barrier by introducing an alien gene in the seeds to get the desired effects. Seeds में ही कुछ जेनेटिक मॉडिफिकेशन या कोई एलियन जीन, एलियन मतलब कोई फॉरेन जीन को इंट्रोड्यूस करते हैं ताकि वो पर्टिकुलर इसको जो अफेक्ट करते हैं ना, जैसे पेस्ट हो गया, कुछ वर्म्स हो गया, उससे वो प्रोटेक्ट हो पाएगा। ठीक है, the alien gene could, gene could be from a plant, an animal और इवन ए सोइल बैक्टीरियम। देखिए ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो जीन वो पर्टिकुलर सीड में इंट्रोड्यूस करते हैं वो कोई प्लांट से भी हो सकता है, कोई एनिमल से भी हो सकता है, इवन ए सोइल बैक्टीरियम से भी हो सकता है। ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। अब बीटी कॉटन के बारे में तो आपने सुना होगा, रिसेंटली एक न्यूज आया था, आज सुबह की डेली न्यूज में हर्षित सर ने कवर भी किया था इसके बारे में। ये एक जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है, ठीक है, जो इंडिया में अलाउड है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। ये ध्यान दीजिएगा, बीटी कॉटन एक ही ऐसा जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है जो सेंट्रल गवर्नमेंट अलाउ करते हैं। इसके जो प्रोडक्शन है या इसकी जो कल्टीवेशन बहुत ज़्यादा हो गया करके और ये ठीक नहीं है करके एक न्यूज़ आया था। न्यूज़ देख लीजिए, आपको स-, समझ में आ जाएगा न्यूज़ क्या है। It has alien genes from the soil bacterium Bacillus thuringiensis. ठीक है, वो बीटी का फुल फॉर्म यही लिखा है, Bacillus thuringiensis, that allows the crop to develop a protein toxic to the common pest being bollworm. ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। एक्चुअली बीटी कॉटन में जो पर्टिकुलरली, पर्टिकुलर जीन इंट्रोड्यूस किया है वो बॉल वर्म से, पेस्ट पिंक बॉल वर्म, ठीक है, बॉल वर्म से प्रोटेक्ट करने के लिए यूज होता है, राइट। तो अब हमारा स्टेटमेंट्स देख लीजिए। Genetic modification aims to transcend the genus barrier by introducing an alien gene in the seeds to get the desired effects. Very correct. ये ध्यान दीजिएगा, एक्चुअली जो जीन है वो सीड्स में ही इंट्रोड्यूस कर लेते हैं। The alien gene introduced in the seeds through genetic modification must be from a plant with similar traits. गलत, मैंने आपको बोला ये पर्टिकुलर बीटी कॉटन का एग्जाम्पल ले लीजिए, इसमें जो जीन इंट्रोड्यूस करते हैं वो एक बैक्टीरियम सोइल, ठीक है, मिट्टी में जो देखते हैं बैक्टीरिया से इंट्रोड्यूस किया हुआ है। BT cotton is the only genetically modified crop that has been approved by the Center for Commercial Cultivation in India. Very correct. So answer is option C, 1 and 3 only. Question number 2. Consider the following statements regarding edible oils which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए।
आई होप आपने आंसर किया होगा ना। The answer is option D, 1 2 1 3, तीनों स्टेटमेंट सही है। देखिए एडिबल ऑयल्स का इंपोर्ट को लेके एक न्यूज़ आया था, हर्षी सर ने कवर भी किया था। देखिए मैं फिर से आपको बता रहा हूँ, सुबह की जो डेली न्यूज़ है इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हर्षी सर कवर करते हैं, बहुत अच्छी तरह एक्सप्लेन भी करके देते हैं। मुझे नहीं लगता इतने अच्छा एक्सप्लेनेशन कोई और यूट्यूब चैनल या इंस्टीट्यूट प्रोवाइड कर, कर रहा होगा, ठीक है। इसलिए आप 100% उसको फॉलो कीजिए। हार्डली 20-25 मिनट्स लगता है आपको, पर चीज़ें आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। देखिए इधर एडिबल ऑयल्स की बात की है। एडिबल ऑयल मतलब क्या होता है? एडिबल मतलब जो खा सकता है, ठीक है। कुछ कोकोनट ऑयल्स होता है, जैसे हम हेयर ऑयल यूज़ करते हैं ना, जैसे पैराशूट हो गया, गोदरेज हो गया, इसमें कभी-कभी लिखा रहता है पीछे एडिबल करके। एडिबल मतलब होता है हम खा सकता है, ठीक है। अब देखिए पहले हम एक्सप्लेनेशन देखते हैं। एक बात आपको बताना था, 2019 की प्रीलिम्स में एक क्वेश्चन आया था, Among the agricultural commodities imported by India, which one of the following accounts for highest imports in terms of value in last 5 years? ठीक है, इसका आंसर है ऑप्शन डी वेजिटेबल ऑयल्स। देखिए वेजिटेबल ऑयल का प्रोडक्शन तो इंडिया में होता है, पर वो काफ़ी नहीं होता है जितना अपना कंजप्शन है। आपको पता ही है हमारे देश में ऑयल सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, क्योंकि हमारे हर खाने में कुछ फ्राई करते हैं। जैसे ऑयल में साउथ साइड में, जैसे केरला में मैं हूँ, केरला में तो मैक्सिमम लोग कोकोनट ऑयल यूज़ करते हैं, कुछ एरिया में सरसों का तेल यूज़ करता है, सनफ्लावर ऑयल यूज़ करता है। तो जो वेजिटेबल ऑयल्स है, बेसिकली वेजिटेबल ऑयल्स जो है, ये इसकी प्राइस देखा जाएगा तो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट इंपोर्ट्स लास्ट 5 इयर्स में वेजिटेबल ऑयल्स का हुआ है, ये देख लीजिएगा, ठीक है। In India there is a big gap between domestic production consumption of edible oils which leads to massive imports. इतना ज़्यादा कंजप्शन है हमारा, इसलिए हमें इंपोर्ट करना पड़ता है। If I am not wrong, करीब 56% जो है हमारा काम हो जाता है हमारी प्रोडक्शन का, है ना, बाकी जितना है हमें इंपोर्ट करना होता है। Vegetable oils account for the highest import in terms of value in last 5 years, ये मैंने बता दिया। Major sources of imports for soybean oil are Argentina and Brazil. देखिए सुबह की न्यूज़ में पीडीएफ में प्रोवाइड करूंगा आपको, उसमें ब्रेकडाउन लिखा है कौन कौन से ऑयल कौन कौन से कंट्री से हम ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं। इधर सोयाबीन ऑयल की बात की है, वो Argentina and Brazil basically Latin American countries है, इधर से सोयाबीन ऑयल हम ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। अब देखिए हमारे स्टेटमेंट्स में क्या क्या लिखा है। In India there is a big gap between domestic production and consumption of edible oils which leads to massive imports. Very correct. Vegetable oils account for the highest imports in terms of value in last 5 years. Very correct. देखिए ये स्टेटमेंट डायरेक्टली पूछा गया था 2019 के प्रीलिम्स में। Major sources of imports for soybean oil are from Argentina and Brazil. तीनों स्टेटमेंट सही है, option D 1 2 1 3। Question number 3, tardigrades are the hardiest animals on planet despite their minuscule size. What is the exact reason? Video pause कीजिए और आंसर बताइए।
आई होप आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option A, because they are able to survive extreme natural conditions that would quickly kill most other known forms of life. देखिए टार्डिग्रेड्स के रिगार्डिंग एक न्यूज़ आया था, केरला से रिलेटेड एक नया स्पीशीज फाउंड हुआ है। इसको केरला से रिलेटेड कुछ नाम भी दिया है, आप न्यूज़ देख लीजिएगा, उसमें आपको पता चलेगा। मैं भूल गया एक्चुअली नाम क्या है, थोड़ा सा टफ नाम है इसलिए। देखिए टार्डिग्रेड के बारे में ऐसा दिखता है, बेसिकली एक माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म बोल सकते हो, ऐसा दिखता है पर हमारे नेकेड ऐसे ये दिखता नहीं है, ठीक है। Tardigrades known colloquially as water bears और मॉस पिगलेट्स, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों। देखिए ऐसा भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, water bears and moss piglets किसको बोलते हैं, ठीक है। अरे phylum of 8 leg segmented micro animals, ये माइक्रो एनिमल्स हैं, मतलब बहुत छोटे एनिमल्स हैं, 8 लेग्ड है। They have been found everywhere in earth's biosphere, हमारे बायोस्फीयर में हर जगह ये दिखता है। देखिए जैसे माउंटेन टॉप्स हो गया, डीप सी हो गया, मड वोल्केनो हो गया, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट हो गया, अंटार्कटिक हो गया, ठीक है, ये सब एरिया में दिखता है। अब मड वोल्केनो देखते हैं, अब मुझे एक चीज़ याद आ गया, अंडमान एंड निकोबार में बेसिकली अंडमान आइलैंड्स में काफ़ी जगह में मड वोल्केनोस दिखता है, ठीक है। जस्ट मैंने आपको बता दिया, मेरे को बस याद आया। Tardigrades are among the most resilient animals known with individual species able to survive extreme conditions. देखिए extreme conditions मतलब क्या क्या हो गया, extreme temperature हो, pressure हो, एयर डिप्रिवेशन हो, रेडिएशन हो, डिहाइड्रेशन हो, स्टार्वेशन हो, कुछ भी है ये सर्वाइव कर पाएगा, ठीक है, इसलिए इसको हार्डेस्ट एनिमल बोल देते हैं, ठीक है। आप देखिए हमारे स्टेटमेंट में क्लियरली लिखा है, बाकी स्टेटमेंट ऐसे ही लिख दिया, क्या क्या लिखा है, they have a very hard covering because they can hibernate, because they easily multiply by fragmentation. देखिए इस तरह की स्टेटमेंट्स आपको नॉर्मली क्वेश्चंस में मिलेगा, पर आपको एलिमिनेट करना आना होगा, ठीक है। एलिमिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव में, तो आप इजीली बाकी तीन ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हो। Option A is correct answer. Question number 4, consider the following statements with respect to election of United Nations Secretary General, which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। आई होप आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option D again, 1, 2 and 3 तीनों स्टेटमेंट सही है। देखिए यूनाइटेड नेशंस का जो सेक्रेटरी जनरल है अभी का जो है एंटोनियो गुटेरस, वो फिर से इलेक्ट हुआ है और 5 साल के लिए वही रहेंगे। तो एक चीज आपको पता चल गया, यूनाइटेड नेशंस सेक्रेटरी जनरल का टर्म जो है वो 5 साल के लिए है। आप देखिए दोस्तों, it is a process of selecting the next secretary general of United Nations, ठीक है। United Nation General Secretary selection is the process of selecting the next secretary general. To be selected secretary general, a candidate must receive the votes of at least 9 members of the UNSC. देखिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में वैसे कितने मेंबर्स हैं, 5 परमानेंट मेंबर्स हैं एंड 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं। अब देखिए ये 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स में हमारे, हमारे देश भी है, इंडिया भी है, 2 साल के लिए होता है, 2020-21 के लिए इंडिया भी मेंबर है। वो चेंज होता रहता है, कोई भी बन सकता है, ठीक है। ऐसा कोई स्पेशल नहीं है कि इंडिया मेंबर बन गया, इंडिया पहले भी बना है 5-6 बार।
अब देखिए secretary general is then appointed by a majority vote of UN General Assembly. देखिए यूएन जनरल असेंबली में मेरे हिसाब से करीब 193 मेंबर कंट्रीज है, सारे कंट्रीज जितने मेंबर है वो यूएनजीए का मेंबर है। अब ये जो परमानेंट काउंसिल रिकमेंड करने के बाद वोटिंग होता है, जिसमें मेजोरिटी मिल गया तो हो गया काम, ठीक है। No candidate from permanent five has ever been nominated for the position of secretary general. It would increase the concentration of power. देखिए वैसे भी यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन के पास इतना ज्यादा पावर हम नहीं बोल सकते हैं, ठीक है, हिस्ट्री यही हमें समझाया है। अब देखिए जो सेक्रेटरी जनरल का पोस्ट हो यूनाइटेड नेशंस का कोई भी इंपॉर्टेंट डिसीजन हो, इसमें जो परमानेंट मेंबर्स रहते हैं यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में, जैसे रशिया, यूएस, चाइना वगैरह, इनका जो पार्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसलिए इंडिया, ब्राजील, जर्मनी, इटली जैसे देश जो है ऐसा बोलते हैं कि एडमिनिस्ट्रेटिव, एडमिनिस्ट्रेशन रिफॉर्म्स होना चाहिए यूनाइटेड नेशंस में। यूनाइटेड नेशन जिस हिसाब से सेटअप किया है ये गलत है, क्योंकि इसमें जो वीटो पावर है उनको दिया हुआ है, ये जो डिसाइड करते हैं, जो परमानेंट मेंबर्स की बात कर रहा हूँ, ये जो डिसाइड करते हैं वही होता है। वैसे जो सेक्रेटरी जनरल के इलेक्शन में भी काफी सारे फॉर्मेलिटीज लिखा हुआ है, पर आप हिस्ट्री देखोगे ना, विकीपीडिया में भी अवेलेबल इसकी पूरी हिस्ट्री देखोगे तो आपको ये पता चल जाएगा जो परमानेंट मेंबर्स बोलते हैं वो काफी बार हुआ है, ठीक है। और, और एक चीज मुझे बोलना था, यूनाइटेड नेशंस का कोई भी ऐसी इलेक्शन हो गया, कोई भी प्रोसीजर हो गया ना, कुछ उनके चार्टर में लिखा हुआ रहता है, पर मैक्सिमम चीज जो है भाई कन्वेंशन भी चलता है, ठीक है, ये भी ध्यान दीजिएगा। तो office is subject to a term limit of 2 full terms, मतलब 2 बार के लिए हो सकता है। आप देखिए स्टेटमेंट में क्या-क्या लिखा है। The Secretary General is appointed by the General Assembly upon the recommendation of Security Council. Very correct. There has been no women Secretary General in the UN 75 year history. Very, very correct. No candidate from permanent five has ever been nominated for the post of Secretary General. Very correct. So option D, 1, 2 and 3. Question number 5. Consider the following statements which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। आई होप आपने आंसर किया होगा ना। The answer is option C 3 only. देखिए काफी इंटरेस्टिंग न्यूज है, आज ही छपा था हिंदू में। क्या है? In financial year 21, despite a stringent lockdown and a raging COVID-19 first wave, the gross tax revenue collected by the center increased. देखिए हम सब सोचेंगे, सोचेंगे कि गवर्नमेंट को जो टैक्स रेवेन्यू मिला है, जिसको ग्रोस टैक्स रेवेन्यू बोलते हैं, ये कम हो गया होगा फाइनेंशियल ईयर 21 में, क्योंकि ये कोविड नाइनटीन की वजह से। पर बात तो ये है दोस्तों, डेस्पाइट ए स्ट्रिंजेंट लॉकडाउन, ये लॉकडाउन, पैंडेमिक, फर्स्ट वेव, ये सब के बावजूद गवर्नमेंट का जो ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू है ये पिछली फाइनेंशियल ईयर से बढ़ा है, ठीक है। However the increase was made possible by a sharp rise in contribution from union excise duties. तो मैक्सिमम जो रेवेन्यू मिला है वो एक्साइज ड्यूटी से मिला है। एक्साइज ड्यूटी मतलब क्या होता है? It refers to taxes levied on the manufacture of goods within the country. हमारे देश के अंदर जितने गुड्स मैन्युफैक्चर होते हैं उसमें जो टैक्स लगता है उसको बोलता है excise duty, as oppose to custom duty that is levied on goods, goods coming from outside the country. देखिए आपको ये भी पता चला गया excise duty and customs duty का बेसिक डिफरेंस क्या है। वैसे बहुत बड़ा टॉपिक है, सिंपल डिफरेंस ये है कि एक्साइज ड्यूटी जो है हमारे देश के अंदर जो गुड्स मैन्युफैक्चर होते हैं उसमें जो गवर्नमेंट टैक्स लगाता है। एंड कस्टम ड्यूटी वो होता है देश के बाहर से कोई भी चीज अगर हमारे देश में आता है उसमें जो ड्यूटी लगता है उसको कस्टम ड्यूटी बोलते हैं, राइट। अब देखिए, this compensated for the sharp drop in share of corporate tax collection. Corporate tax collection भी कम हुआ है, ठीक है, ये भी ध्यान दीजिएगा। कॉर्पोरेट टैक्स मतलब जो कॉर्पोरेट से जो टैक्स कलेक्ट करते हैं। The shift in tax burden from the corporates to the masses has become at a time when the pandemic has led to many job losses, etc., etc. ठीक है, तो स्टेटमेंट में चलते हैं पहले। Due to a stringent national lockdown, the gross tax revenue of India decreased in the fiscal year 2021 compared to fiscal year 2020. गलत, उल्टा है एक्चुअली, ठीक है, डिक्रीज नहीं इंक्रीज हुआ है। Fiscal year 2021 share of corporate tax exceeded the contribution from income tax. गलत है, कॉर्पोरेट टैक्स भी कम हुआ है, ठीक है। The contribution from union excise duties increased in FY 2020 than FY 2021. ये सही है। एक्चुअली जो ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू बढ़ा है ये एक्साइज ड्यूटी की वजह से ही बढ़ा है। एक्साइज ड्यूटी क्या है आपको मैंने बता दिया। So here our answer is option C 3 only. तो दोस्तों हमारा डेली 5 Mock Questions इधर खत्म हो रहा है। कल एक क्वेश्चन पूछा था जो UPSC 2003 Prelims में पूछा गया था। How did Sultan Qutbuddin Aibak die? Answer is option D, he died after a fall from his horse while playing Chogan. Chogan ये जो पोलो होता है ना दोस्तों, वही है बेसिकली, इसके एक पुराना वर्जन आप बोल सकते हो। आज का question, agricultural income tax is assigned to the state government by 1995 UPSC Prelims में पूछा गया था। इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। तो दोस्तों ये वीडियो मैं इधर फिनिश कर रहा हूँ। आई होप आप लोगों को कुछ सीखने को मिल रहा है, आपके प्रीलिम्स की तैयारी के लिए, आपकी पढ़ाई के एनालिसिस के लिए यूज़ हो रहा है मेरी वीडियो। आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस एंड कमेंट्स आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। आर्टिकल्स जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उसके होलिस्टिक कवरेज के लिए आप harshit dwivedi डॉट कॉम, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है, वो विजिट कर सकते हो, आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। Thanks for watching, bye bye, have a nice day.